प्रोटीन से भरपूर नाश्ते की रेसिपी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, जिसे आप वेट लूज़ करने के लिए भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया जो हमारा नाश्ता है बनकर तैयार होता है। वीडियो अगर आपको ज़रा भी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और साथ ही में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली सभी नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेगी। तो यहाँ पर मैंने साबुत मूंग की दाल को भिगो दिया था पाँच से सात घंटे के लिए। उसके बाद लिया है एक कप लिया है, आप अपने अनुसार ज़्यादा भी ले सकते हैं। ये एक से दो लोगों के लिए काफ़ी रहती है। और यहाँ पर मैंने इसमें दो चम्मच दही डाला है। इसी के साथ में तीन लहसुन की कलियाँ डाल दी है, बिल्कुल थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा डाला है, साथ में एक हरी मिर्च डाल दी है, मोटी वाली है, आप चाहें तो पतली वाली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन्हें पीस लेंगे, उसके बाद किसी भी बर्तन में डाल लेंगे। इसे मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे तो मिक्सी के जार में ही थोड़ा सा पानी मैंने डालकर इसमें डाल दिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें सिंपल मसालों का इस्तेमाल करने वाले हैं तो यहाँ पर नमक और लाल मिर्च मैं डाल रही हूँ। आप अपने मनपसंद के कोई भी मसाले इसमें ऐड कर सकते हैं। लाल मिर्च नमक का इस्तेमाल करके भी ये बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनता है हमारा नाश्ता जो है, क्योंकि इस पर हम कुछ सब्जियाँ लगाने वाले हैं जिससे इसका जो टेस्ट है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसे साइड में रख देते हैं, अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब कुछ सब्जियों को मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने प्याज लिया है, इसके साथ में शिमला मिर्च लेंगे और गाजर लेंगे। कद्दूकस करके मैंने गाजर ली है, साथ में पनीर डाला है। तो सभी चीज़ें आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ ही में इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, नमक डालेंगे और साथ ही में Chaat masala डालेंगे, जिससे कि जो इसका टेस्ट है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। पनीर को भी मैंने कद्दूकस करके डाला है। आप चाहें तो इसमें चीज़ भी डाल सकते हैं, लेकिन वेट लूज़ करना चाहते हैं तो पनीर का इस्तेमाल कीजिएगा या फिर पनीर को भी आप स्किप कर सकते हैं। तो इन्हें अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब कोई भी कढ़ाई या पैन हम लेंगे और उस पर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इस तरीके से बैटर को फैलाएंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं फैलाना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं फैलाना है इसे। और इसे इस तरीके से फैलाने के बाद इस पर जो हमने सब्जियां मिक्स करके रखी हैं उन्हें अरेंज करेंगे। इस तरीके से आप बहुत ही बढ़िया ये चीला बनाकर तैयार कर सकते हैं। और आप वेट लूज़ करना चाहते हैं तो उस समय भी इन्हें ब्रेकफास्ट में या फिर लंच में इंजॉय कर सकते हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा बीटरूट हम डाल देते हैं, जिससे कि जो इसकी लुकिंग है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसे इसी तरीके से हम बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएंगे, उसके बाद इसे पलट लेंगे। आप चाहें तो इसे कवर करके भी पका सकते हैं या इस तरीके से भी पका सकते हैं। फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा, जिससे कि जो ये चीला है काफ़ी अच्छे से पकेगा। बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल और डाला है। आप चाहें तो बिना ऑयल के भी इसे बना सकते हैं। नॉन स्टिक पैन में बना रहे हैं तो आयरन के तवे पर बनाएंगे तो थोड़ा सा ऑयल आपको डालना पड़ेगा। मैंने यहाँ पर नॉन स्टिक पैन का इस्तेमाल किया है और बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल डाला है। और इसे इसी तरीके से उलट पलट करके काफ़ी अच्छे से सेक लेते हैं। तकरीबन तीन से चार मिनट इसे लग जाती है पकने में और ये बहुत ही बढ़िया हमारा जो चीला है बनकर तैयार हो गया है, प्रोटीन से भरपूर है। इस तरीके से आप भी ज़रूर बनाकर देखिएगा, बहुत ही बढ़िया लगता है ये नाश्ता, टेस्ट में ज़बरदस्त और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट। इस तरीके से बनाकर आप भी ज़रूर इंजॉय कीजिएगा। वीडियो अगर आपको ज़रा भी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ। वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये देखिए कितना टेम्पटिंग और टेस्टी हमारा नाश्ता है बनकर तैयार हुआ है। इसे अपनी मनपसंद चटनी के साथ आप सर्व कीजिएगा। ग्रीन चटनी के साथ इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया जाता है। आशा करती हूँ कि रेसिपी आपको पसंद आई होगी। चलिए मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए, खाते रहिए।